दोस्तों नमस्कार, आज आपको अपने चैनल EXAM CRACK में बिहार SSC सचिवालय का मेंस का जो मॉडल PRACTICE SET चलाया जा रहा है, इसका सेट नंबर 12 का सॉल्यूशन कराया जा रहा है। इससे पहले 11 तक का कराया गया है। यदि आप नहीं देखें तो प्ले लिस्ट में जा कर के अवश्य देखें और अच्छा लगे तो लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। आइए प्रश्न संख्या जीके जीएस इसमें 13 नंबर से क्वेश्चन। इसमें फर्स्ट पेज में थोड़ा सा क्वालिटी बढ़िया नहीं था। करा कि भारतीय संविधान का प्रारूप तैयार करने वाले संविधान सभा के जो सदस्य था उसका चुनाव किस तरीका से होता हुआ था? तो विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं के द्वारा चुना गया था। सेकंड प्रश्न करा कि निम्न में से किस सदन की अध्यक्षता ऐसे व्यक्ति द्वारा की जाती है जो उस सदन का सदस्य नहीं होता? तो राज्यसभा। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को उसके पद से हटाए जाने की प्रक्रिया निम्नांकित में से किसके समान है? तो वह उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के समान, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। प्रथम स्पीकर जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था वह थे G V Mavalankar, option number B हो जाएगा। राष्ट्रपति के सिफारिश के बगैर कोई विधेयक जो कर लगाता है विधायिका में नहीं रखा जा सकता है, यह प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 117 में आता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कह कि अफ्रीका की नील नदी घाटी में निवास करने वाले कृषकों को क्या कहा जाता है? तो उसे फेला कहा जाता है, या मिस्र के किसानों को भी ऑप्शन रहेगा तो फेला हो जाएगा। फ्रांस में मोटर उद्योग का सर्वाधिक विकसित केंद्र कौन सा है? तो मोएने है, ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। जो नगर ट्रांस साइबेरियन रेलमार्ग पर नहीं पड़ता है वह कौन सा है? तो पोर्ट आर्थर, यह जो है ट्रांस साइबेरियन रेलमार्ग पर नहीं पड़ता है, बाकी व्लादिवोस्तोक, लेनिनग्राद और चीता ये पड़ता है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि भारत में चंदन की लकड़ी के लिए वन सर्वाधिक कहाँ पाया जाता है? तो चंदन की लकड़ी का वन पाया जाता है नीलगिरी के पहाड़ी में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में काली कपासी मृदा के निर्माण में सहायक शैल कौन सा है? तो बैसाल्ट शैल, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बैसाल्ट के टूटने से, बैसाल्ट लावा टूटने से जो है काली कपासी मिट्टी का निर्माण होता है। कह रहा भारतीय मौसम विज्ञान विभाग स्थापित किया गया था कहाँ? तो इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसकी स्थापना 1875 में किया गया था। करा कि और जबकि भारतीय मौसम वेधशाला रहेगा तो हो जाएगा पुणे में। The three mistakes of life पुस्तक के लेखक कौन है? तो Chetan Bhagat, option number D हो जाएगा, यहाँ सी लिखा हुआ डी हो जाएगा। मद्रास की स्थापना किसने की थी? मद्रास की जो स्थापना किया था वो मद्रास की स्थापना फ्रांसिस डे ने किया था, ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए नंबर, फ्रांसिस डे के द्वारा किया गया था। और इसका स्थापना जो किया था फ्रांसिस डे ने सोलह सौ उनचालीस ईस्वी में किया था। अगला प्रश्न संख्या, निम्नलिखित में से किसे स्वर्ग से उत्पन्न सेनानायक कहा जाता है? तो रॉबर्ट क्लाइव को कहा जाता है और इसे विलियम पिट ने बोला था। निम्नलिखित में से किसे वृक्ष मानव कहा जाता है? तो वृक्ष मानव कहा जाता है रिचर्ड सेंट बार्ब बेकर को। अगला प्रश्न संख्या देखते हैं, पर संख्या तीन अड़तीस नंबर करा कि भारत के एनिमल वेलफेयर बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? तो हरियाणा में है। प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगास्थनीज भारत में किसके दरबार में आए थे? तो मेगास्थनीज आया था चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। सार्थवाह किसे कहा जाता था? तो यह गुप्त काल में व्यापारियों के जो काफिला चलता था उसे सार्थवाह कहा जाता था। शिवाजी के शासनकाल में आय का मुख्य स्रोत क्या था? तो शिवाजी के शासनकाल में आय का मुख्य स्रोत चौथ जो था एक बटा चार भाग लिया जाता था, जबकि सरदेशमुखी एक बटा दस भाग, तो अधिक था चौथ, इसलिए ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। निम्नलिखित में से किसने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? तो भीमराव अंबेडकर तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे। निम्नलिखित में से किसका स्थगन गांधी इरविन समझौते में किया जाना प्रस्तावित था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन का स्थगित किया जाना प्रस्तावित था गांधी इरविन समझौता में। गांधी इरविन समझौता चार मार्च या कहीं कहीं पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को हुआ था। अगला प्रश्न करा कि भारत में निर्धनता के स्तर का आकलन किया जाता है तो परिवार की औसत आय के आधार पर, ऑप्शन नंबर सॉरी आय नहीं, परिवार के उपयोग व्यय के आधार पर, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। औद्योगिक उपयोग के व्यय के आधार पर किया जाता है। निम्नलिखित राज्यों में से किसमें गरीबी रेखा से नीचे न्यूनतम प्रतिशत का योगदान है? तो केरल का न्यूनतम प्रतिशत है गरीबी में। यूरो राष्ट्रीय मुद्रा है तो यूरो राष्ट्रीय मुद्रा जो है बीस राज्यों का है, यूरोप के बीस राज्यों का, जो कि बीसवां देश जो है क्रोएशिया बीसवां देश बना है जो कि यूरो मुद्रा को अपनाया है। अगला प्रश्न क्या हो जाएगा? ये क्वेश्चन क्लियर नहीं है, पढ़ दे रहे हैं। विशेष आर्थिक क्षेत्र अधिनियम प्रभावी कब हुआ, मतलब लागू कब से हुआ था? तो 2006 ईस्वी से, जबकि यह अधिनियम आया था 2005 ईस्वी में, लेकिन लागू हुआ पूर्व 2006 ईस्वी से। अगला प्रश्न है, नंदीग्राम क्षेत्र में एस ई जेड नीति के अंतर्गत किस समूह को अनुमति दी गई है? तो यह सलीम समूह को दिया गया अनुमति। भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी राहुल द्रविड़ का उपनाम क्या है? तो मिस्टर रिलायबल और दीवार और जेमी, ये सभी नाम है राहुल द्रविड़ का। लोक सेवा दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो लोक सेवा दिवस 21 अप्रैल को मनाया जाता है, जबकि 21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है। निम्नलिखित में से किसकी तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जाती है? तो मैकियावेली के प्रिंस से क्या आता है? कौटिल्य के अर्थशास्त्र की तुलना। महात्मा गांधी के विचारों को टॉलस्टॉय की किस पुस्तक से प्रभावित किया है? तो वह बार एंड पीस। निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना, इसमें करा कौन सा सही है? तो Radhakant Dev British Indian association के प्रथम अध्यक्ष बने थे, तो यह जो है सही है। अगला करा सुरेंद्र नाथ बनर्जी इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक थे, तो यह भी सही, एक और तीन सही है। जबकि जो मद्रास महाजन सभा के संस्थापक थे वह थे वीर राघवाचारी, सुब्रमण्यम अय्यर और भी व्यक्ति थे, तो इसलिए यह हो जाएगा बी नंबर गलत।
निम्नलिखित नेताओं में से किसने कहा था, मैं तो एक भारतीय नगाड़ा हूँ, जिसका कार्य सोते हुए को जगाना ताकि वे अपने मातृभूमि के लिए जगे और कार्यरत हो सके। यह एनी बेसेंट का कथन है। अहमदाबाद में ओलंपिक स्तर के खेल परिसर की आधारशिला किसने रखी है? तो अमित शाह गृहमंत्री के द्वारा रखा गया, जो कि ओलंपिक जैसे फील्ड का स्तर का निर्माण करना है, जो कि 2036 में संभावना है कि भारत में ओलंपिक का आयोजन किया जा सके। Gautam Adani the man who change India पुस्तक के लेखक कौन है? तो R N Bhaskar, option number A हो जाएगा। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में भारत का रैंक कितना है? तो भारत का रैंक सबसे लास्ट नंबर पे 180 देशों में 180वां स्थान भारत का है। आगे देखते हैं प्रश्न संख्या, प्रश्न संख्या अड़सठ नंबर से करा निम्नलिखित सॉरी प्रोटीन संश्लेषण निम्नलिखित में से किसकी भूमिका है? डीएनए, आरएनए और ribosome. Option number B correct हो जाएगा। प्रश्न संख्या उनहत्तर नंबर है, एक नियत बल किसी मोटर को सरल रेखा पथ पर गति कराता है। शक्ति P जो मोटर द्वारा विकसित होता है वह समय के साथ निम्न रूप में निर्भर करेगा। तो सरल रेखा का निर्माण इसमें किया जा रहा है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यूरिया यकृत में उत्पन्न होता है, यही सही है। किसी आवर्त में बढ़ता हुआ परमाणु क्रमांक संकेत करता है किसका? तो यह विद्युत धनात्मक गुण की घटना, यही जो है संकेत करता है। अगला प्रश्न संख्या देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक द्वितीयक प्रदूषक है? तो ओ थ्री जो है द्वितीयक प्रदूषक है, बाकी S O two, C O two और सी ओ यह जो है प्राथमिक प्रदूषक है। तो आंसर हो जाएगा डी नंबर। हीलियम का मुख्य स्रोत क्या है? तो यह मोनाजाइट जो सैंड बालू होता है उसका जो है स्रोत है हीलियम का। लंबे समय तक अधिक सिंचाई किए जाने पर खेत में कौन सी समस्या पैदा होगा? तो क्षारीयता बढ़ जाएगा, क्योंकि पानी जमे रहने से जो है पानी बाष्प बनकर उड़ जाएगा और उसमें लवण की मात्रा बढ़ जाएगा। विटामिन ए मिलान करना सूची एक सूची दो। विटामिन ए जो है दृष्टिहीनता से संबंधित है, बी वन बेरी बेरी से, और विटामिन सी स्कर्वी रोग से, और विटामिन डी रिकेट्स से। तो ऑप्शन हो जाएगा इसके according three one four two, three one four two, option number हो जाएगा ए नंबर। मरकरी का महत्वपूर्ण अयस्क कौन सा है? मरकरी का महत्वपूर्ण अयस्क हो जाएगा सीनेबार। अगला प्रश्न करा, निम्नलिखित में से कौन सा कृत्रिम मधुरक नहीं है? तो कृत्रिम मधुरक स्टेविया जो है नहीं है, जबकि एस्पार्टम, एलिटेम और सुक्रालोज ये तीनों है। सही कथन को चुनना है। भार सदिश राशि है, यह कथन जो है बिल्कुल सही है, जबकि वस्तु को ऊपर जाने पर भार बढ़ता नहीं घटता है। अगला प्रश्न संख्या है, इंटरफेरॉन शब्द निम्नलिखित में से किससे संदर्भित है? तो इंटरफेरॉन शब्द जो है विषाणु रक्षक प्रोटीन से संबंधित है। घनत्व माध्यम में प्रकाश की किरणें के झुकाव को कहा जाता है अपवर्तन। परमाणु रिएक्टर में प्रयुक्त ईंधन कौन सा है? तो यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है ईंधन के रूप में। निम्नलिखित में से कौन मोनेरा समूह से संबंधित नहीं है? तो माइकोप्लाज्मा जो है मोनेरा से संबंधित नहीं है। कौन सा धातु जो है हमारे हथेली पर पिघल जाएगी? तो हथेली पर पिघल जाती है गैलियम। ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी नंबर। कह रहा है कि अक्षरों के उस रीजनिंग का प्रश्न है, इसे पीडीएफ से बना सकते हैं मैथ रीजनिंग का, जो कि टेलीग्राम पे उपलब्ध करा दिया जाता है। प्रश्न संख्या आगे है, प्रश्न संख्या 104 से देखते हैं। प्रतिष्ठित ओ हेनरी पुरस्कार 2022 किसने जीता है? तो यह आमिर मित्रा ने जीता है। यह अमेरिका के द्वारा दिया जाने वाला पुरस्कार है। टेनिस टूर्नामेंट ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 के ग्रैंड स्लैम में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो नोवाक जोकोविच ने, जबकि वोमेन महिला एकल का जो खिताब जीता है एरिना सबलेंका। ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए नंबर करेक्ट। यहाँ फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक के लेखक कौन है? तो फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक के लेखक हो जाएगा किरण बेदी। केंद्र सरकार ने नेहरू संग्रहालय का नाम बदल करके क्या नाम रखा है? तो इसका प्रधानमंत्री संग्रहालय कर दिया गया है। अगला प्रश्न संख्या आईसीसी पुरुष एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो भारत के द्वारा किया जाएगा। सूरज कुंड हस्तशिल्प मेला कहाँ आयोजन किया जा रहा है? तो यह फरीदाबाद हरियाणा में, यही हमेशा होता है इसका आयोजन। कह रहा है कि खेलो इंडिया विंटर गेम 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो खेलो इंडिया विंटर गेम का आयोजन जो किया गया है जम्मू कश्मीर में। ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी नंबर, और टॉप में भी जम्मू कश्मीर का स्थान रहा। Cricketer tournament cricket tournament Syed Mushtaq Ali trophy 2022 किसने जीता है? तो मुंबई ने जीता है। सर्वोच्च न्यायालय ने आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग ईडब्ल्यूएस को दिए जाने वाले आरक्षण पर किस संविधान संशोधन के तहत वैधता मुहर लगाई है? तो एक सौ तीनवां संविधान संशोधन के तहत लगाया गया, जबकि एक सौ चारवां आंग्ल भारतीय समुदाय को समाप्त किया गया और एस सी एस टी का आरक्षण बढ़ाया गया। सौवां संविधान संशोधन भारत बांग्लादेश से संबंधित है और एक सौ दोवां में पिछड़े वर्ग से संबंधित है। निम्नलिखित में से किस राज्य ने पीएम सॉरी सीएम दी योगशाला पहल शुरू किया है? तो यह हिमाचल प्रदेश के द्वारा शुरू किया गया है। अगला प्रश्न संख्या एक सौ उन्नीस नंबर, पशुओं के प्रति क्रूरता की रोकथाम भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची में दी गई यह किस सूची में है? तो यह समवर्ती सूची में इसका वर्णन है। अगला प्रश्न संख्या है एक सौ बीस नंबर, गंगा और सोन जैसी नदियां प्राचीन भारत के किस महाजनपद से होकर बहती थी? तो वह मगध महाजनपद से होकर बहती थी। बेनेलक्स के अंतर्गत कौन से देश आते हैं? तो बेनेलक्स का होता है B E N E L U X, तो इसमें जाएगा बेल्जियम, नीदरलैंड और लग्जमबर्ग, तो ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर। कारण निम्नलिखित में से कृष्णा नदी की एक सहायक नदी है, तो कृष्णा की सहायक घाट प्रभा, जबकि मंजीरा और पूर्णा यह गोदावरी की सहायक नदी है। अगला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कृष्णा ये हो गया। वैश्विक भूख सूचकांक 2022 में भारत का रैंक 121 देशों में कितना है, तो 107 नंबर पर है। 18 दिसंबर को फीफा वर्ल्ड कप ट्रॉफी का अनावरण करने वाली ग्लोबल स्टार कौन बनी है, तो दीपिका पादुकोण। 2022 का जो फीफा वर्ल्ड कप हुआ है वह कतर में आयोजन किया गया है। अलीनगर की संधि किसके मध्य हुई थी, तो अलीनगर की संधि सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच हुआ था और यह जो संधि हुआ था सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था। निम्नलिखित में से कौन सा लोकटक सॉरी लोक नाटक बिहार में प्रचलित नहीं है, तो जट जटिन, डोमकच विदेशिया, सामा चकेवा, ये सभी जो है बिहार में संबंधित है, सभी बिहार से ही है। तो आंसर रहेगा डी, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक सभी है, तो आंसर रहेगा एक से अधिक सभी। भारत की निम्नलिखित नदियों में से कौन सी दामोदर नदी की सहायक नहीं है, तो यह जो है इंद्रावती नदी जो है गोदावरी की सहायक, बाकी बराकर, कोनार और जमुनिया यह जो है ये सहायक है दामोदर की। प्रसिद्ध दिवंगत गायिका लता मंगेशकर की जीवनी पर आधारित Lata a life in music पुस्तक के लेखक कौन है, तो यतीन्द्र मिश्रा। आगे प्रश्न संख्या देखते हैं एक सौ चौंतीस नंबर, निषेचन की खोज किसने किया था, तो निषेचन की खोज डब्ल्यू हॉफ मिक्सचर के द्वारा किया गया था। करा निम्नलिखित में से गलत युग्म चिन्हित करना है, तो इसमें हो जाएगा विद्युत चुंबकीय प्रेरण का खोज फैराडे ने किया था, यह सही है। जबकि त्रिविमीय फोटोग्राफी की खोज, त्रिविमीय फोटोग्राफी की खोज डेनिसोक, यह जो है गलत कथन है, यही आपको गलत है। उसका हो जाएगा एक्स किरणें की खोज रोएंटजन ने किया था, प्रकाश के तरंग का सिद्धांत हाइजेंस ने दिया था। प्रभाविता एवं पृथक्करण के नियम का प्रतिपादन किसने किया था, तो मेंडल ने किया था। 80 केजी द्रव्यमान का एक व्यक्ति 240 न्यूटन बल के साथ दौड़ता है तो उसका त्वरण क्या होगा, तो त्वरण होता है एफ बराबर एम ए, तो एफ दिया हुआ है बल 240, तो इधर बराबर हो जाएगा 80 गुने त्वरण, तो 80 से काटेंगे तो 3 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। दो ओम के 10 प्रतिरोध को समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो आ जाएगा क्या, दस बटा दो, तो बाद में पलट जाता आंसर, तो दस बटा दो बटा दस हो जाएगा, तो एक बटा पाँच आंसर नंबर डी हो जाएगा। भारत में श्वेत क्रांति की शुरुआत कब हुई थी, तो 1970 ईस्वी में हुआ था। श्वेत क्रांति के जनक वर्गीज कुरियन को कहा जाता है।
गरनसी गाय का मूल स्थान कहाँ है? गरनसी गाय का जो मूल स्थान है वह फ्रांस में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कौन सा हार्मोन एवं ग्रंथि सुमेलित है? तो कौन सा हार्मोन एवं ग्रंथि जो सुमेलित है? तो एस्ट्रोजन, कार्पस ल्यूटियम यह जो है सही सुमेलित है, बाकी सभी जो है गलत है। पेट्रोलियम के निम्नलिखित प्रभाजियों में से किसका क्वथनांक सबसे कम होता है? तो गैसोलीन का क्वथनांक सबसे कम होता है। कह एक सेब के भूमि पर गिरने पर होने वाले ऊर्जा स्थानांतरण का सही अनुरूप क्या होगा? तो सही अनुरूप जो होगा गुरुत्वीय ऊर्जा, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा होगा, उसके बाद गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होगा, उसके बाद वायु में ऊष्मीय ऊर्जा, उसके बाद भूमि और सेब में ऊष्मीय ऊर्जा, उसके बाद ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित होगा। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी नंबर करेक्ट। अगर समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो इसका वास्तविक होता है, यह कथन गलत है। समतल दर्पण का जो भी प्रतिबिंब बनता है वह हमेशा आभासी बनता है। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो पाश्चुरीकरण चाय में यह गलत है। पाश्चुरीकरण जो होता है दूध में होता है। बाकी अलवणीकरण समुद्री जल का, प्रतिलोम परासरण पेयजल में, विकृतीकरण प्रोटीन में। तो आंसर हो जाएगा डी नंबर। सीडेराइट किसका अयस्क है? तो सीडेराइट आयरन का अयस्क है। एल्युमिनियम का बॉक्साइट होता है, कॉपर का क्यूपराइट होता है। अगला प्रश्न संख्या है, सूची एक सूची दो को मिलान करना है। पारा है, पारद और कोई अन्य धातु तो अमलगम बनाता है। तांबा और जस्ता का मिश्रण पीतल होता है। तांबा और टीन का मिश्रण कांसा होता है। सीसा और टीन का मिश्रण सोल्डर होता है। तो इसके अकॉर्डिंग एक दो तीन चार ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी नंबर करेक्ट। अगला प्रश्न संख्या है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक कोलाइड है? तो रक्त जो है प्राकृतिक कोलाइड का उदाहरण है। निम्नलिखित में से कौन गोल्डन रेस 2022 पूरा करने वाला पहले एशियाई बने हैं? तो पहले एशियाई जो गोल्डन रेस पूरा करने वाला बना है वह अभिलाषा टॉलमी बना है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य 2022 देश में हाईएस्ट मार्केट बोरोइंग वाले राज्य के रूप में उभरा है? तो Tamil Nadu. Option number C correct होगा। ये सेट नंबर बारह था, अगला सेट नंबर तेरह रहेगा। और अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें, या BIHAR DAROGA या BIHAR POLICE की तैयारी करें तो इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और डेली जो भी सेट आता है उसे अवश्य देखते रहें ताकि आपको एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस करने का मौका मिले। Thank you, धन्यवाद।